आप नहीं जाए, आप नहीं जाते, आप नहीं गए। तो हमने कहा भाई हम नहीं गए तो हमने जाके डॉक्टर ऋतु सिंह की मदद ही की है। तो वो कहने लगे जी ये कैसी बात हो गई कि संघ नहीं गया वहाँ पे और फिर भी डॉक्टर ऋतु सिंह की मदद हो गई, ये कैसी बात है, ये समझाइए। तो मैंने समझाया उनको कि भाई मुझे एक बात बताओ, जो प्रदर्शन आपने किया उसमें
Sura mere majjapama daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
11 फरवरी संडे का दिन है, रविवार का दिन है, और आज हमारा बहुत पुराना सन्निपात बाहुल का दिन है। सन्निपात बाहुल को हमें रोज़ याद रखना चाहिए। अगर जिंदा रहना है, अगर विकसित होना है, अगर सुखी रहना है, नस्लें बचानी हैं, अस्तित्व बचाना है, सम्मान से, मान सम्मान से, अधिकार से, और जो ह्यूमन राइट्स हैं उनके साथ अगर जीना है तो। और अगर ये सी, ये सारी चीज़ें नहीं चाहिए तो फिर कोई सा दिन याद रखें, कोई सा ना रखें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। <clears throat> दुनिया में जितने भी लोग हैं, जितने भी जानवर हैं, जितने भी जीव हैं, जितनी भी प्राकृतिक चीज़ें हैं, वो सभी इकट्ठे होते हैं, सभी बार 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 साथ बैठते हैं, सन्निपात बहुल करते हैं, इसलिए जिंदा हैं। जिन लोगों ने सन्निपात बाहुल नहीं सीखा वो ख़त्म हो गए, उनके सिर्फ जीवाश्म रह गए हैं, फॉसिल फ्यूल्स रह गए हैं, हड्डियाँ वड्डियाँ कहीं मिल जाती हैं। साइंटिस्ट बताते हैं कि ऐसा जीव पहले था, मर गया, अब ऐसा जीव नहीं है। वैसे ही ये नस्लें और जो कबीले हैं वो सारे ख़त्म हो जाएँगे अगर सन्निपात बाहुल नहीं किया। सन्निपात बाहुल ही वो मंत्र है, वो सूत्र है, वो आर्टिकल है, वो अनुच्छेद है जिससे कोई नस्ल खासतौर से मनुष्य की बची रहती है, विकसित होती है, सुखी रहती है, आगे बढ़ती है, संरक्षित रहती है। वरना कोई ऐसा मंत्र नहीं है। बाकी सारे काम सन्निपात बहुल के लिए होते हैं। अगर आप दुनिया में देखोगे तो लोगों ने अपने सन्निपात बाहुल के बहुत सारे सिस्टम बनाए हुए हैं। जो नए साथी हैं, नए लोग आए हैं आज, उनको मैं बता दूँ, सन्नी माने होता है सन्निकट बैठना। अगर दो व्यक्ति पास-पास बैठते हैं तो पुरानी भाषा में और आज के समय भी कहते हैं मेरे सन्निकट बैठ जा, समीप बैठ जा। तो सन्निकट माने होता है समीप, पास-पास, और पात माने होता है चरिया, यानी कि वो काम करना, इकट्ठा करना, पास-पास बैठना, इकट्ठा करना। और बहुल माने होता है अधिकतर लोग, बहुत लोग। तो बहुत सारे लोग जब पास-पास बैठते हैं, उस चर्या को, उस आचरण को, उस क्रिया को बोलते हैं सन्निपात बहुल।
और ये हमारा ही शब्द है और ये हमारी ही क्रिया है और हमने ही ये पैदा की और हमने इसको मेंटेन किया। इसीलिए पुराने भारत से लेके आज तक कोई व्यक्ति आपको यह नहीं बता सकता कि शनिचर्या है क्या। आपकी शनिचर्या को लोगों ने डिफेम किया, आपके मन में डर भर दिया कि शनिवार बहुत बेकार का और मनुष्य दिन होता है। शनिवार को लोहा, सत्थक दंड, शस्त्र, भाला, बंदूक लेके, लोहा लेके नहीं चलना चाहिए। शनिवार को लोहा नहीं खरीदना चाहिए और शनिवार को आपको कुछ ना कुछ देना भी चाहिए। पर कोई ये नहीं बताता कि ऐसा क्यों हुआ और कब से हुआ और क्यों शनिवार ही मनुष्य दिन है और क्या शनिवार जो मनुष्य दिन है क्या पूरे देश के लिए है, पूरे देश के लोगों के लिए है या सिर्फ उस मान्यता के लिए है जिस मान्यता को लोग आजकल कहते हैं कि ये मान्यता उनकी अलग नाम से है, हालाँकि वो नाम कहीं है नहीं। क्या ये सन्निपात बाहुल मुस्लिम लोगों के लिए भी है? क्या ये सन्निपात बाहुल इंग्लिश लोगों के लिए भी है? क्या ये सन्निपात बाहुल जो मनुष्य है, जो अशुभ है, क्या ये फ्रेंच लोग लोगों के लिए भी है? क्या ऑस्ट्रेलियन लोगों के लिए भी है? क्या जानवरों के लिए भी है? तो आप उत्तर पाओगे नहीं। वहां कोई जानता भी नहीं, वहां कोई जिक्र भी नहीं है। तो सन्निपात बाहुल यहीं क्यों मनहूस हुआ, इस पे कोई खोज करता नहीं। और मजेदार बात यह है कि जिनके लिए ये मनहूस है वो भी मस्त होकर इसको मानते हैं कि शनिचर्या, शनिचर्या, शनिदेव मनहूस है। पर क्यों है, किसने किया, कैसे किया, इसकी कोई किताब, इसका कोई वर्णन, इसका कोई जिक्र, इसकी कोई कहानी ढूंढोगे तो भी नहीं मिलेगी, क्योंकि हवा में है। और अगर ढूंढोगे तो पाओगे कि हमारा पुराना सिस्टम है जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई था, बहुत चमकदार था, बहुत आलीशान था, बहुत गौरव वाला था, बहुत गौरव वाला था, बहुत विक्टोरियस था। क्यों? क्योंकि हम लोग इकट्ठे होते थे, अपना खाना साथ लाकर, अपनी चादर, अपनी दरी, अपना बिछावन साथ लाकर, अपनी जो भोजन की जो सामग्री, अपना सत्थक दंड, अपना अंगोछा साथ लाकर, अपने भाई बहनों से मिलने के लिए सातवें दिन हम पूरे देश में जहां जहां हमारा संघ चलता था, गण संघ था, गण परिषद था, वहां वहां सब जगह ये प्रक्रिया थी। और हम अपने दुख दर्द बांटा करते थे और हम बात करते थे फ्यूचर में कहाँ समस्या है, कहाँ नहीं है, कौन हमको परेशान करता है, कहाँ जानवर है, कैसा जानवर है, कौन व्यक्ति है। आपस में इकट्ठे होते थे, यूनिटी होती थी और पूरे हफ्ते के दुख दर्द दूर हो जाते थे और अपनी ताकत वापस लेके फिर निकलते थे। उस दिन कोई हमसे बोलता नहीं था, उस दिन किसी की हिम्मत नहीं जो हमारी तरफ देख ले। उस दिन हम समूह में होते थे, उस दिन हमारा कोई काम नहीं होता था सिवाय इसके कि हमें अपने परिवार से मिलना है।
और उसी को सन्निपात बहुल बोला करते थे। सारे जितने भी लोग हैं पुराने जो पाली जानते हैं या जो डॉक्टर Ambedkar के कहने से buddhist हो गए या बुद्ध धर्म की बातें करते हैं, सबको पता है कि सन्नीचर्या सन्निपात बाहुल शब्द है और क्या सन्निपात बाहुल होता था और क्या जो सम्यक सम्मा संबुद्ध हैं उन्होंने बताया। पर ऐसे ले जाते हैं जैसे कुछ है ही नहीं। इतनी ऐतिहासिक चीजें हैं, उनका उपयोग नहीं करते। बस कहानी सुनी, कहानी बनाई, भाषण बताया और भाषण में जरा दमदार तरीके से बता के और वाहवाही लूटी और तालियां ली और अपने घर चले गए, काम खत्म हो गया। पर सन्निपात बाहुल है क्या, इसको कोई करने को तैयार नहीं सिवाय समण संघ के। समण संघ हर शनिवार को कहता है, आज हमारा एनआरआई डे भी है क्योंकि हमारा सन्निपात बाहुल है तो हम एनआरआई को भी साथ रखते हैं, उनको अकेला नहीं छोड़ते। और वो वैसे बहुत मजबूत कंडीशन में अब होते जा रहे हैं क्योंकि सारे समण संघी होते जा रहे हैं। तो ये जो सन्नीचर्या है ये हमारे लिए शुभ है, हमारे लिए मंगलकारी है, हमारे लिए बेनिफिशरी है, हमें बेनिफिट देती है, हमें लाभ देती है, हमारे लिए परोपकार करती है, उपकार करती है। इसलिए इसको अपनाना चाहिए, इसको करना चाहिए। पर हमसे सीख के जिन लोगों ने किया है हम उनके गुणगान करते हैं और अपना गान नहीं करते। हमारी कमजोरी है, हम नालायक लोग हैं। हमसे सीखकर जिन लोग लोगों ने संडे की छुट्टी रखी और सन्निपात बहुल की जगह रविवार, जो रविवार पात बहुल बनाया, उनको हम छुट्टी मानते हैं, उनकी छुट्टी भारत में करते हैं। और जो लोग शुक्रवार की, जुम्मे की, फ्राइडे की छुट्टी रखते हैं सन्निपात बहुल करने के लिए, उनको हम मानते हैं, उनकी हम वाहवाही करते हैं कि देखो कितने अच्छे लोग हैं, हर हफ्ते नहा धो के मिलते हैं, नमाज अदा करते हैं, अपनी ईदगाह में जाते जाते हैं, मस्जिद में जाते हैं, इनसे कौन टक्कर लेगा, ये सब इकट्ठे हैं। पर ये नहीं हम समझ पाते कि वो सिस्टम सन्निपात बहुल से ही है, बस उसके जगह और उसका नाम बदल गया है, प्रक्रिया वही है, सेम डिट्टो वही है। इसलिए सन्निपात बाहुल को दोबारा से हम याद करते हैं, उसको मनाते हैं। और बहुत बहुत सारी जगह, चूँकि भारत में एक दिक्कत है कि भारत में सन्निपात बहुल की जगह रविवार पात बहुल होता है सरकारी तौर पर, और अधिकतर लोग सरकारी कर्मचारी हैं या उससे जुड़े हुए लोग हैं, तो शनिवार की छुट्टी नहीं हो पाती, शनिवार की छुट्टी नहीं हो पाती, तो शनिचर्या ना करके रविवार चर्या करते हैं। पर कोई फर्क नहीं पड़ता, आप नाम सन्निपात बहुल रखिए और दिन कोई सा भी तय कर लीजिए जो आपको छुट्टी में मिलता है। कोई जिद नहीं है, हम कोई लकीर के फकीर नहीं है, पर नाम सन्निपात बहुल ही रखिए, क्योंकि इससे शनिवार का जो भ्रम है, शनिवार का जो दोष है, शनिवार को जो हमसे छीना गया है, वो साफ हो जाता है और हमें पता चल जाता है कि हम क्या कर रहे हैं और क्या होने वाला है। इसलिए सन्निपात बहुल के बार बार जिक्र करना चाहिए, बार बार वो कहानी सुनानी चाहिए, उन कहानियों को लिखना चाहिए, टूटे फटे शब्दों में लिखें, जैसे भी लिखें, इंग्लिश में लिखें, हिंदी में लिखें, कन्नड़ में लिखें, तमिल में लिखें, उड़िया में लिखें, और पूरे देश में इसको फैलाते रहें। लिखे पड़े हैं तो लिखे पड़ों का फायदा होना चाहिए।
जिनका प्रचार होता है उनके मुर्दे भी जीवित हो जाते हैं और जिनका प्रचार नहीं होता उनके जीवित भी मुर्दे हो जाते हैं। जिनका प्रचार होता है उनके पत्थर भी बोलते हैं और जिनका प्रचार नहीं होता उनके जीवित लोग भी पत्थर हो जाते हैं। ये प्रचार की खासियत है। बुराई के लिए भी प्रचार करना होता है और अच्छाई के लिए भी प्रचार करना होता है। आप लाख अच्छे हैं पर अगर आप अपनी बात को लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे तो कोई अच्छा नहीं है। और आप लाख बुरे हैं और आप अपनी बात को लोगों तक सच्चा करके पहुंचाएंगे, उल्टा करके पहुंचाएंगे, अच्छा करके पहुंचाएंगे तो कोई आपको बुरा नहीं कहेगा। ये प्रचार की ताकत होती है। प्रचार में लोग पागल हो जाते हैं, कभी कोई तथ्यों पर नहीं जाता। भारत में प्रचार तंत्र बहुत पहले से हावी है और इस प्रचार तंत्र के जो मास्टर और मसीहा रहे हैं वो बुद्ध रहे हैं। बुद्ध ने ही माउथ टू माउथ प्रचार करना सिखाया। दुनिया के सबसे बड़े प्रचारक और सबसे बड़े जानकार और सबसे बड़ा समाचार को फैलाने वाली जो संस्था थी बुद्ध के पास थी, जो उनके धार्मिक संघ में थी। वो साधारण लोगों का संघ नहीं था, धार्मिक संघ था, पर सारे प्रचारक थे, सारे प्रचारक थे। <clears throat> यहाँ हम संत समागम की बात कर रहे हैं और आज का जो संत समागम 11 फरवरी को होने वाला है, तो आज हम इस बात पर बात करेंगे कि संत समण संत समागम क्यों जरूरी है, संतों को बुलाना क्यों जरूरी है, संतों को नमन करना क्यों जरूरी है, संतों का आशीर्वाद लेना क्यों जरूरी है, संतों के साथ बैठना क्यों जरूरी है। हरियाणा के अंदर हमारे जो समण हैं, क्रांतिकारी समण, उनके दो टुकड़े कर दिए गए। वहाँ क्योंकि और कुछ तो है नहीं, सरकारी नौकरियों में वो भी थोड़ा बहुत रिजर्वेशन के थ्रू आते हैं, वैसे तो आते नहीं। तो रिजर्वेशन को वहाँ ए और बी में तोड़ा गया। जो 14% रिजर्वेशन मिलता था समणों को शेड्यूल cast के नाम पे, उसको ए और बी में तोड़ा गया। 20-25 साल पुरानी बात है। उस समय दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर इसके ऊपर बात हो रही थी और मैं लेक्चर देने गया हुआ था वहाँ। वहाँ मैंने ये बात रखी थी कि ए और बी करने वाले लोग कौन, जो आरक्षण देने वाले हैं। आप आपस में मत उलझो, आपको उलझाया जा रहा है। आरक्षण उसी को मिलेगा जो पढ़ा लिखा है, चाहे ए हो या बी हो। और आरक्षण बेकार जाता है क्योंकि पढ़े हुए लिखे लोग मिलते नहीं हैं। इसलिए आरक्षण लेने की कंडीशन है कि आपको एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, आपको पढ़ा लिखा होना चाहिए और आपको उस मापदंड पे खरा उतरना चाहिए, तो आपको आरक्षण मिलेगा। आपका बहुत सारा आरक्षण तो इसलिए चला गया वापस क्योंकि उन्होंने लिख दिया कि एलिजिबल लोग नहीं हैं, पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, सफिशिएंट लोग नहीं हैं। बहुत सारी बातें लिखी जाती हैं पुराने समय से लेकर अब तक। इसलिए आप देखो कि आरक्षण देने वाले लोग कौन हैं। ए वाले बी पर आरोप मत लगाओ, बी वाले ए पर आरोप मत लगाओ, दोनों भाई हो। जो देने वाला है उसको देखो कि देने वाला कौन है और वो क्यों नहीं देता है, उसने क्यों नहीं कंडीशन ऐसी बनाई। और अगर उसको देने की इच्छा ही है तो वो अपने में से दे दे, क्योंकि यहाँ सिर्फ 14% मिलता है और वो तो पूरा 70-80% लेके जाता है, जबकि वो 3% लोग हैं। तो इस बात को सोचो कि उन 3% लोगों से ये कहो कि भाई तुम जो 70-80% आरक्षण ले जाते हो, उसमें से हमको बीस परसेंट दे दो, जरा मांग के तो देखो, तुमको मिलेगा नहीं। तो तुमको समझ में आएगा कि तुमको लड़ाने वाला तुमको आरक्षण नहीं देना चाहता, आपस में लड़ाना चाहता है। पर कुछ नौजवान लड़के, उनको ऐसा बहकाया गया, ऐसा समझा गया या उनकी समझ में आया, उनको लगा कि ए वाला दुश्मन है बी वाले का, और बी वाला बार बार कह रहा है कि नहीं ये बात ऐसी है। ए बी में वहाँ झगड़ा बीस पच्चीस साल से चल रहा है। झगड़े के बहुत सारे माध्यम होते हैं। तो वो कुछ लड़के, दस बीस लड़के हरियाणा में, उत्तर प्रदेश में इकट्ठे हुए, पर उनका जो मानस है वो थोड़ा सा विपरीत दिशा में चलता है, ए के खिलाफ बी के खिलाफ, आपस में वो सुनने को तैयार नहीं होते, पर हम उनके समण संघ के माध्यम से टच में रहते हैं। तो मैंने कई लोगों को कांटेक्ट किया, तो उनमें से एक व्यक्ति कांटेक्ट किया कि भाई आपको कई बार बुलाया, आप नेता हो पर आप आओ, आप बेशक ए बी में लगे लगे रहते हो पर आप आओ। उन्होंने पूछा क्या कार्यक्रम है? मैंने कहा समण संत समागम है, तो जितने भी संत आपकी जानकारी में हैं वो आप लेके उनको आओ, इनवाइट करके लाओ। तो उन्होंने कहा जी कि हम तो संतवंत में यकीन करते नहीं, हम तो उनको कुछ जानते मानते नहीं, हमारा उनसे कोई वास्ता नहीं, हमारा कोई लेन देन नहीं है, तो इसलिए हम आके क्या करेंगे। मैंने उनसे कहा कि आपका संतों से लेना देना क्यों नहीं है, क्या कारण है? कह रहा जी उनका अलग मामला है, भक्ति का है, आत्मा का, परमात्मा का, इसका उसका, हमारा उससे क्या लेन देना है, क्योंकि वो अम्बेडकरवादी लोग हैं। Ambedkar, डॉक्टर Ambedkar को मानते हैं यहाँ तक तो ठीक है, पर डॉक्टर Ambedkar के सिद्धांत के ए बी के टुकड़े करते हैं उसको वो नहीं समझते, उसमें बात नहीं करते, क्योंकि डॉक्टर Ambedkar ने आरक्षण दिया, उनके डॉक्टर Ambedkar के आरक्षण के उनके सामने दो टुकड़े कर दिए, वो उनको एक्सेप्टेबल हैं, डॉक्टर Ambedkar एक्सेप्टेबल है, पर डॉक्टर Ambedkar की बात संगठित रहना उनको एक्सेप्टेबल नहीं है। तो मैंने कहा कि भाई अगर आप अपने संतों को छोड़ दोगे तो उनको दूसरे लोग पकड़ लेंगे, और आप चश्मा उतार के देखो कि भारत के जितने भी समर संत हैं उनको इसी कारण से कि जो buddhist हैं वो कहते हैं कि हम रविदासियों को क्यों पकड़ें, और जो रविदासी हैं वो कहते हैं कि हम वाल्मीकि को क्यों पकड़ें, <coughs> और जो वाल्मीकि हैं वो कहते हैं कि हम गुरु चाँद ठाकुर को, गुरु, गुरु हरचंद ठाकुर को क्यों पकड़ें, और जो गुरु हरचंद ठाकुर वाले हैं वो कहते हैं कि हम महाराष्ट्र के जो नामदेव हैं उनसे क्यों बात करें, और जो नामदेव वाले हैं वो कहते हैं कि गाडगे से हमारा क्या लेना देना है, और जो गाडगे वाले वो कहते हैं कि कबीर साहब को तो हम जानते नहीं, और जो कबीर साहब वाले हैं वो कहते हैं जी कौन गुरु घासीदास। तो भाई अगर तुम अपने संतों को नहीं पहचानोगे, अपने संतों को नहीं साथ बैठोगे, नहीं आओगे, उनको नहीं बुलाओगे, तो दूसरे लोग पकड़ के ले जाएँगे। और फिर आप ये शिकायत करते हो हमारे तो संत भी आत्मा में चले गए, हमारे तो संत भी परमात्मा में चले गए, हमारे तो संत भी वहां चले गए, वहां नमन करते हैं। भाई संत तो संत हैं, समण संत हैं, अगर आप उनको नहीं बुलाओगे, नहीं उनका मान सम्मान करोगे, नहीं उनको याद करोगे, नहीं उनकी सेवा करोगे, नहीं उनसे बात करोगे, तो वो क्या करेंगे? जो उनको प्यार से बोलेगा ले जाएँगे, थोड़ी बहुत उनकी आवश्यकता होती है जो कोई पूरी कर देगा ले जाएँगे। फिर आपके समण संत आपके अगेंस्ट में खड़े होंगे, फिर आप कहोगे कि इन संतों को तो कोई समझ नहीं है, कोई जानकारी नहीं है, देखो अपने लोगों के खिलाफ हो गए। पर आप उनके पास गए तो नहीं, आप तो लड़ते हो। पंजाब में फेसबुक के अंदर मैं बात कर रहा था, पंजाब में कुछ लोग हैं जो टाइगर फोर्स वगैरह के कुछ लोग चलाते हैं, कुछ वहाँ अमृतसर में कोई मंदिर है उसमें चलाते हैं, वो वाल्मीकि जी को मानते हैं, अच्छी बात है जो उनकी मान्यता है, पर उनसे जब बात होती है तो वो बुद्ध को बिल्कुल अपोजिट लेते हैं, बहुत बुरी तरह से अपोजिट लेते हैं, डायरेक्ट भी लेते हैं। तो मैंने कहा भाई देखो, संत आपस में नहीं कहते कि एक दूसरे के अपोजिट लेना है, तुम किस संत को मानते हो, कौन से संत को मानते हो? अपने संत से पूछो कि क्या उन्होंने किसी दूसरे संत को कुछ उल्टा सीधा कहने के लिए तुम्हें कहा है? क्या उनकी फिलॉसफी में क्या किसी संत को कुछ उल्टा सीधा कहने के लिए बताया गया है? या जो आपको सिखाया गया है या उनकी जो वाणी है उसमें किसी संत को अबे तबे कहने की कुछ बात है? या ऐसा लिखा हुआ है कि आप अपने संत की बात की बजाय उन संतों से कुछ लड़ो धड़ो, कुछ बात करो? तो वो जवाब नहीं देते, क्योंकि संतों को पॉलिटिकल बना दिया गया है। संतों को संत वाणी के बजाय लोगों ने समूह इकट्ठा करने का माध्यम बना लिया है, टूल बना लिया है, और संतों की हालत बहुत ज़्यादा खराब है। तो संत तो संत ठहरे, आधे अधूरे हो सकते हैं, कोई संत पूरा हो सकता है, कोई संत शुरुआत कर सकता है, ये समय का फेर है। पर हम ये कहने के लिए क्या क्यों जाएँ कि क्या संत कैसे है? अगर किसी ने संत का नाम ले लिया और कोई डेरे में, किसी बाबा में, किसी आश्रम में, किसी मठ में है और समण है, तो समण तो है, हमारा पहला नियम है केवल समण, हमको केवल समण देखना है। वो आपसे संत मांगने नहीं आ रहा है, आपकी इच्छाएँ कुछ देना चाहे दे दें, आपकी इच्छाएँ ना देना चाहे दें, पर आपको बात करने में क्या जाता है। मैंने उनसे कहा कि भाई इनको छोड़ोगे तो फिर लाओगे किसको, पकड़ोगे किसको? सारे संतों को अगर छोड़ोगे, सारे संतों को अगर अलग अलग करोगे तो तुम्हारे तो सारे लोग चले जाएँगे। इन संतों के पीछे इतने सारे लोग हैं जो प्यार के प्यासे हैं, जो करुण और जो भक्ति की बात समझते हैं, उनको आपकी जो तर्क वाली बात समझ में नहीं आती। तो आप उनके साथ बैठोगे नहीं तो उनको समझोगे कैसे? और दूसरे लोग कैसे चले जाते हैं उनके डेरे में, कैसे चले जाते हैं उनके आश्रम में, और कैसे जाके वहां कहते हैं कि हम यहाँ एक कमरा बनवाएंगे और भाषण भी दे जाते हैं और वो सुनते भी हैं। उनको संत कैसे सर आंखों में बिठाते हैं? क्योंकि आप नहीं जाते, क्योंकि आप अपने संतों में भेदभाव रखते हैं, क्योंकि आप डॉक्टर Ambedkar को आधा पढ़ते हैं, क्योंकि आप बुद्ध को नहीं समझे हैं, क्योंकि आप गाडगे को नहीं जानते हैं, क्योंकि आप गुरु घासीदास जी को नहीं जानते हैं, क्योंकि आप पेरियार को नहीं जानते, क्योंकि आप कबीर साहब को नहीं जानते, क्योंकि आप गुरु रविदास जी को नहीं जानते हैं, क्योंकि आप प्यार की भाषा और वाणी को नहीं समझते हैं। इसलिए वो लोग मौके का फ़ायदा उठाते हैं और आपकी आंखों के सामने से आपके संतों का समागम लगाते हैं, उनको सरोपा पहनाते हैं, उनको चादर पहनाते हैं, उनको मान सम्मान करते हैं, उनको गुरुजी कहते हैं। और उसका फ़ायदा ये होता है कि गुरुजी क्योंकि मान सम्मान मिला है तो आंखें झुक जाती हैं और जब मौका पड़ता है तो वो उनका विरोध नहीं कर पाते। उनका सपोर्ट करें ना करें वो अलग बात है, पर उनका विरोध नहीं कर पाते। बस उनको यही चाहिए।
कि कोई भी गुरु है, सपोर्ट करे ना करे पर विरोध ना करे, और आप सीधे सीधे उनसे विरोध ले रहे हो जबकि वो अपने समण संत हैं। आप जाके बैठ भी जाओगे, आप जाके उन्हें बैठा भी लोगे, आप जाके उनसे पूछ भी लोगे बाबा क्या हालचाल है, और आपके तो सारे संतों ने यह आदेश दिया हुआ है कि आपके अपने बुजुर्गों की इज्जत करनी है, बुजुर्गों को पूछना है। वो कौन सा एफडी करवा रहे हैं आपसे, वो कौन सा आपसे कोई प्रवचन करवा रहे हैं। आप उनकी बात मानो या ना मानो ये आपकी मर्जी है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, कोई वो आपको बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहे हैं। पर समण होने के नाते उनको छोड़ने का क्या औचित्य है, कहाँ क्यों छोड़ते हो, क्या कारण है? ये बात मैंने उनसे कही। उन्होंने कहा हाँ जी आप ठीक कह रहे हैं, बात चूंकि ठीक है तो समझ में आती है, कारण कोई दे नहीं सकता कि आप छोड़ के क्यों बैठे हो। आप खुलेआम जितने भी यहाँ अभी दो सौ सैंतीस लोग हैं, दो सौ सैंतीस समण संघी हैं, वो सारे के सारे जाएं फील्ड में और फील्ड में जाके जितने संत हैं उनसे बात करें और उनको जाके मिलें और उनसे कहें कि आप हमारे मान्य हैं, आप संघ के मान्य हैं, संघ के गणमान्य हैं, संघ के संत हैं, जितने भी समण संत हैं, आप संघ में आइए। और अगर किसी के पास कोई किराया वराया ना हो तो अपनी बस में बैठा लाइए, अपनी कार में बैठा लाइए। यहाँ तीन सौ पचास रुपये का जो खुद का खर्चा है वो संतों का वेव ऑफ है, वो उनसे नहीं लिया जाएगा क्योंकि वो संत हैं, कोई रोजगार तो करते नहीं और उनका समागम है, पर उनको बैठाना बहुत ज़रूरी है। संघ अपने किसी भी व्यक्ति को कभी भी नहीं छोड़ता, चाहे वो कुछ भी है, अगर वो समण है तो। ये संघ की खास बात होती है। उस लड़के ने कहा कि जी हमारा क्या मतलब है, कह दिया क्योंकि वो नेतागिरी करते हैं, पार्टी पॉलिटिक्स करते हैं, राजनीति करते हैं, छोड़ सकते हैं, पर संघ मजबूर है। संघ की कमिटमेंट है कि संघ अपने किसी छोटे बच्चे को नहीं छोड़ेगा, किसी संत को नहीं छोड़ेगा, किसी मजदूर को नहीं छोड़ेगा और किसी बहुत बड़े अफसर को भी नहीं छोड़ेगा और बहुत बड़े आदमी को नहीं छोड़ेगा, चाहे भले वो आए या ना आए, पर सारे संघी हैं। और संघ तो ये भी कहता है कि सारे लोगों को इकट्ठा होना पड़ेगा, चाहे कोई कुछ भी है। और अगर इकट्ठा नहीं होते हैं तो बता दें कि बिना इकट्ठे हुए क्या करने वाले हो और क्या करोगे, और बता दो हमें कि बिना इकट्ठे हुए क्या कोई मंजिल मिलने वाली है, और बता दो हमको कि कोई व्यक्ति ऐसा है भारत में जिसके पीछे हम चलें और गारंटी हो कि वो हमें हमारे अधिकार दिला देगा। एक व्यक्ति ऐसा नहीं है। अगर एक व्यक्ति ऐसा हो तो हम तो उसके पैर धो के पिएं, हम तो उसको सलाम करें, संघ उसका। पर व्यक्ति कभी ऐसा नहीं कर सकता। व्यक्तियों के साथ एक समस्या होती है कि व्यक्ति कब मर जाए, कब भाग जाए, कब बिक जाए, कब अपने परिवार को उत्तराधिकारी बना दे, कब उसके टुकड़े कर दे, कब उसका पैसा खा जाए, कब उसकी ज़मीन खा जाए, कब उसका जायदाद खा जाए, कब कोर्ट कचहरी हो जाए, कब कहीं किसी राजनीतिक पार्टी में चला जाए, कब कहीं अपना बयान बदल ले, कब कहीं अपना बयान दबा दे, कब कहीं मौका छोड़ के भाग जाए, कब कहीं आंदोलन को निकल के भाग जाए, कब झूठ बोल दे, कब उसको पैरालिसिस हो जाए, कब वो बीमार हो जाए, कब वो दुबक जाए, कब उसकी मेमोरी फ्लॉप हो जाए, कब उस पर कोई आरोप लग जाए, कब वो जेल में चला जाए, कभी झूठा सच्चा आरोप केस बन जाए। व्यक्ति के साथ कुछ भी हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है, जहाज फट सकता है, हेलीकॉप्टर में गिर सकता है, कार में टकरा सकता है, मर सकता है, फांसी लगा, कुछ भी हो सकता है व्यक्ति के साथ।
इसलिए संघ व्यक्तियों में विश्वास नहीं करते, संघ संघ में विश्वास करते हैं, क्योंकि 10 20 50 व्यक्ति आओ जाओ मर जाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये संघ जब से संघ पुनः प्रवर्तन हुआ है, क्योंकि संघ को कोई बना तो सकता नहीं, संघ का कोई व्यवस्थापक नहीं होता, संघ का कोई संचालक नहीं होता, संघ का कोई बनाने वाला नहीं होता। संघ अपने सारे काम खुद करता है, संघ खुद अपनी व्यवस्था देखता है, खुद अपना संचालक होता है, खुद अपना मालिक होता है। और संघ प्राकृतिक रूप में बनाया हुआ है, उसका संस्थापक प्रकृति है, पूरा पुराने समय चलाया हुआ है। इसमें हम कई बार बहस कर चुके हैं, बहुत भी लोगों ने बहस की है और यही सत्य है। इसलिए संघ की गारंटी है कि संघ में जो फिट नहीं होता उसको जाना ही होगा, और जो संघ में एक बार फिट हो सकता है वो चाहे भी तो निकल नहीं सकता। ये संघ की मजेदार बात है कि जिसको संघ भा गया वो फिर उसका कहीं मन लगेगा नहीं, और जिसको संघ में मजा नहीं आया वो बार बार उछल के निकलेगा, फिर घूम फिरेगा, फिर आएगा, फिर उछलेगा, फिर घूम फिरेगा, फिर आएगा, क्योंकि उसके अंदर संतुष्टि नहीं है। उसको कहीं नेता बनना होगा, कहीं उसको चंदा चाहिए होगा, कहीं उसको पद चाहिए होगा, कहीं पोस्ट चाहिएगी, कहीं माला चाहिए, कहीं मंच चाहिए, कहीं मैं मेरा मैं मेरा, कहीं अहम होगा, कहीं वहम होगा, कहीं वो कहीं वो राजनीति में जाना चाहेगा, कहीं उसको कहीं कुछ ना कुछ ऐसा लगेगा कि यहाँ से लोगों को ले जाए, कहीं वो प्रसिद्धि के लिए आएगा। बहुत सारी बातें हैं। इस कारण से संघ में स्थायित्व, स्टेबिलिटी बहुत तेजी से आती जा रही है। ये संघ जो अब दोबारा से पुनः प्रवर्तन हुआ है, इसका चक्र चलना शुरू हुआ है, संघ चक्र दोबारा से चलना शुरू हुआ है। हम इसमें उतार चढ़ाव देख रहे हैं, सभी संघी नोट कर रहे हैं। जो इसमें पहले उथलता थी, जो पानी बिल्कुल उथला उथला था, अब वो शांत होकर गहरा बैठते जा रहा है। अब संगी पत्थर की तरह भारी होकर नीचे बैठते जा रहे हैं। अब संघ में काम करने का ज़्यादा आनंद महसूस होता है। अब चिंताएं नहीं होती, अब परेशानियां नहीं होती। समण संत समागम 11 फरवरी का है तालकटोरा स्टेडियम में। इसकी जो चेयर्स हैं वो फुल हो चुकी हैं, पहले ही फुल हो चुकी हैं। बस नीचे जो दरी बिछेगी, जो उसमें गद्दे लगेंगे, उनके लिए कुछ लोगों का आना बाकी है। तो यहाँ जो लोग एडल्ट हैं उनको कहा है कि सबको खर्चा अपने आप देना पड़ेगा, क्योंकि चंदा तो लेता नहीं, तो काम तो चलेगा। स्टेडियम वाले को पैसा तो देना है, हलवाई का खाना बनेगा, सब लोग खाना खाएंगे। अब अपने घर से नहीं ला सकते खाना, क्योंकि दूर दूर से लोग आएंगे तो खाने का इंतजाम करना पड़ेगा। तो वहाँ टेंट का, दरी का, लाइट का, साउंड का, इसका उसका पचास खर्चे, पचास बातें होती हैं। इमरजेंसी का भी कोई खर्चा होता है, तो खर्च कहाँ से आएगा? तो कोई व्यक्ति एक क्यों उठाए और हम किसी के आगे हाथ फैला के चंदा क्यों लें, फिर तो उसका हो जाएगा। तो सब अपने खर्चे से आएंगे, सब अपना खाना खाएंगे और उस खाने का एक पैसा फिक्स किया गया। तीन सौ पचास रुपये वहाँ जो देगा वो एडल्ट देगा, तेईस साल से बड़ा व्यक्ति, महिला या, या नर या नारी। और तेईस साल से दस साल तक का बच्चा अपना आधा देगा खर्चा, क्योंकि यंग है, अभी सीख रहा है, तो उसको आधा रिडक्शन है, छूट है उसकी, एक सौ पचहत्तर रुपये देगा। और जो बच्चा दस साल से छोटा है वो संघ का बच्चा है, क्योंकि उसका आना बहुत ज़रूरी है और वो हंसता खेलता है, तो उसको पच्चीस रुपये उसकी गली के डोरी के, बस, ताकि स्वाभिमान जिंदा रहे, अपने पैसे से आया, अपने खर्चे से आया।
पर सबकी हालत ऐसी नहीं है कि आने जाने का खर्चा भी दे सकें और वहाँ साढ़े तीन सौ भी दे सकें। तो संघ ने एक नियम बनाया जिसको सेपरेशन का नियम बोलते हैं। क्या नियम है? कोई व्यक्ति जिसकी आमदनी ज़्यादा है वो अपने खर्चे के अलावा किसी और का खर्चा भी दे सकता है तो दे दे, अपने भाई की अगर मदद करता है तो दे दे, पर एहसान नहीं, पर पता नहीं चलना चाहिए उसको कि दूसरा व्यक्ति के का खर्चा किसने दिया है, फिर तो घमंड आ जाएगा, फिर तो स, जो सहायता है वो सहायता ना हो के एहसान हो जाएगा। इसलिए सेपरेशन में जो व्यक्ति देते हैं वो चुपचाप देते हैं कि मैं दस व्यक्ति के पैसे और दे रहा हूँ, मैं चार व्यक्ति के पैसे और दे रहा हूँ, ये संघ को ही पता होता है। और जो व्यक्ति ऐसे हैं जो अपना खर्चा नहीं दे सकते हैं वो बता देते हैं, उनकी लिस्ट आ जाती है, फ़ोन नंबर आ जाता है कि हम आ जाएंगे अपने खर्चे से पर पैसा नहीं दे पाएंगे, तो उस सेपरेशन का उनको एडजस्ट हो जाता है, पर किसी को बताते नहीं, किसी को कहते नहीं। मान स्वाभिमान जितना भी है, संघ में पैसे तो आने जाने हैं, पर हर व्यक्ति का मान सम्मान संघ में उच्च रहना चाहिए, गरिमा रहनी चाहिए उसकी, क्योंकि वो संघी है। तो इसलिए सबको लेके आइए। कोई व्यक्ति अपना खर्चा नहीं भी दे दे सकता है तो चुपचाप उसका फ़ोन नंबर और नाम लिख के संघ को दे दीजिए कि ये हमारे चार आदमी हैं, ये हमारे दस आदमी हैं, ये हमारे दस बच्चे हैं जो खर्चा नहीं दे सकते हैं। नाम और फ़ोन नंबर देना इसलिए ज़रूरी है पता, क्योंकि यहाँ कोई गड़बड़ ना हो जाए, कहीं ऐसा ना हो कि कुछ लोग पैसे ले लें लोगों से और चंदे का काम शुरू हो जाए कि लाओ साढ़े तीन सौ रुपये दो, और यहाँ आके कह दें वो फलाना आदमी तो अपना खर्चा नहीं दे पा रहा है इसलिए उसका फ्री कर दो, और खुद पैसा लेके चला जाए। तो आदमी पैसा चला जाए कोई बात नहीं, पर आदमी के मन में लालच आ गया तो आदमी चला जाएगा, बिगड़ जाएगा। पुराने संगठनों में सबसे बड़ी बात यही हुई कि जिन लोगों ने बड़ी ईमानदारी के साथ चंदा इकट्ठा किया, चंदा हाथ में आने के बाद, कैश हाथ में आने के बाद मन बदल गए, और मन बदलने से पैसा जमा नहीं हो पाया, और जब पैसा जमा नहीं हो पाया तो खर्च हो गया, क्योंकि ज़्यादा आमदनी तो होती नहीं, जो लोग काम करते हैं कई बार बेरोजगार भी होते हैं, और जो एक बार खर्चा हो गया तो लाए कहाँ से वापस, वापस करने की इच्छा है पर करे कहाँ से, है नहीं, मजबूर हो गया, तो मजबूरी में बेईमान हो गया, बेईमान हो गया कोई दिक्कत नहीं, पर बेईमान के साथ साथ में कार्यकर्ता चला गया, संघ का नुकसान हो गया, संगठन का नुकसान हो गया, वो नुकसान ना हो पाए इसलिए हिसाब होता है यहाँ कि इतने लोग सेपरेशन में हैं, इतने लोगों ने अपना खर्चा दिया, इतना नहीं दिया। पैसा आना नहीं आना संघ के लिए कोई भारी बात नहीं है। संघ पैसे में नहीं जाता, संघ आदमियों में जाता है, संघियों में जाता है, महिलाओं बच्चों में जाता है कि हमारे महिला बच्चे सारे के सारे इकट्ठे होने चाहिए, सारे के सारे आने चाहिए। पैसा हमारे लिए प्रायोरिटी नहीं है। पैसा अगर हमारे लिए प्रायोरिटी होता तो संघ का जो नियम है कि चंदा कभी नहीं दूसरा, ये बनता ही नहीं, और अब तक रसीद बुकें छप जाती और करोड़ रुपया इकट्ठा हो जाता। ताल कटोरा स्टेडियम में खर्चे के लिए मैंने देखा है, अब से पंद्रह पंद्रह साल पहले लोगों ने तीस तीस चालीस चालीस लाख रुपए इकट्ठे किए हैं और जेबों में लेके भाग गए। और तालकटोरा स्टेडियम का जो खर्चा है वो हम चार, साढ़े चार बजे सब बताएँगे वहाँ पर कि कितना खर्चा है, कितना नहीं, कितनी बुकिंग का खर्चा है, कितना नहीं। तो आपके जान के ताज्जुब होगा कि लोगों को कितना लूटा गया है संगठनों के नाम पे, संगठनों के नाम पे, क्योंकि आज बहुत कम में काम चल जाता है और लोगों को बढ़ा चढ़ा के इतना पैसा इकट्ठा कर जाते हैं। लोगों ने धंधा बना रखा है, चालीस चालीस पचास पचास लाख रुपया कार्यक्रम के नाम से इकट्ठा करते हैं और फिर जेब बना के ले जाते हैं। इसीलिए हम आगे नहीं बढ़ते, इसीलिए दिक्कत आती है। ये दिक्कत इसलिए हमने महसूस की क्योंकि जितने भी काम करने वाले हैं, जितने भी संगठनों में काम करने वाले लोग हैं, चाहे सामाजिक है, चाहे राजनीतिक है, चाहे सरकारी कर्मचारियों का है, चाहे लड़कों का दलबल का है, चाहे कोई समता सैनिक दलबल टाइगर वाइगर का है, चाहे वो आर्थिक का है, चाहे वो राजनीतिक है, चाहे वो धार्मिक है, चाहे वो संतों का है, जितने भी तरह के लोग हैं जो इकट्ठा होकर काम करते हैं, वो सारे के सारे लोग जितने भी काम करते हैं, ना तो कभी हिसाब दे पाते हैं, ना कभी वो हिसाब देते हैं। उनके संगठनों के टुकड़े होते जाते हैं और वो कभी इस बात की चिंतन नहीं करते, इस बात का कभी आप जिक्र नहीं करते, समीक्षा नहीं करते कि हमारे काम करने से परिणाम उल्टे आ रहे हैं या सीधे आ रहे हैं, हमारे अधिकार और जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं। वो टूट जाते हैं, हर बार उनमें झगड़ा हो जाता है, चंदा पे, पोजीशन पे, पद पे, माइक पे, मंच पे, माला पे, पैसे पे, और उसमें जो भी बहुत सारी बीमारियां हैं उनके टुकड़े हो जाते हैं और वो आम लोगों को यानी हमारे जैसे लोगों को कभी नहीं बताते। हालत ये हो गई कि हमारे सारे के सारे अधिकार चले गए और अधिकार जाने से अब हम बिल्कुल सड़क पर आ गए जहां से हमें बाबा साहब ने उठाया था, बल्कि उससे भी नीचे चले गए हैं। अब हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। बहुत सारे लोग हैं इस बात को समझते नहीं, पर हमें समझाना पड़ता है, बताना पड़ता है। अभी डॉक्टर रितु सिंह का 19 तारीख को यहाँ दिल्ली के अंदर कॉल आई, महिला हैं, कॉल आई उनकी कि वो रोने लगी कि मैं यहाँ खतरे में हूँ, मेरा पूरा समाज आए, ये आए, वो आए, लड़के लग गए, लड़कों ने वहाँ कॉल की, कुछ लोग वहाँ आए गए, किसी ने टेंट अलग लगाया, किसी ने अलग भाषण दिया, किसी ने अलग दिया, लोग वहाँ माइक पे बात करने पे लड़ रहे थे, झगड़ रहे थे। हमसे किसी ने कहा आप नहीं जाए, आप नहीं जाते, आप नहीं गए। तो हमने कहा भाई हम नहीं गए तो हमने जाके डॉक्टर रितु सिंह की मदद ही की है। तो वो कहने लगे जी ये कैसी बात हो गई कि संघ नहीं गया वहाँ पे और फिर भी डॉक्टर रितु सिंह की मदद हो गई, ये कैसी बात है, ये समझाइए। तो मैंने समझाया उनको कि भाई मुझे एक बात बताओ, जो प्रदर्शन आपने किया उसमें कितने संगठन आए? कह रहे जी उसमें दो तो भीम आर्मी के संगठन आए थे, एक उसमें bsp का टेंट लगा था, एक उसमें फलाने टीचर्स का था, एक फलाने का था, एक फलाने का था, एक फलाने का था, और बहुत सारे संगठनों के लोग थे।
तो मैंने कहा अच्छा सारे संगठनों के जो लोग आए थे, क्या उन्होंने ये कहा कि आज से हम सारे एक हैं? कह रहा जी ऐसा तो कुछ नहीं कहा। क्या उन्होंने ये कहा कि जी हम सारे संगठन इकट्ठे हैं, बस एक ही व्यक्ति बोलेगा और जो बोलेगा हम उसकी बात मानेंगे, क्या ऐसा हुआ? कह रहा जी नहीं हुआ। क्या वहाँ पर एक कमान बनी, एक बात बनी, क्या ऐसा बना कि सारे लोग शांति से बैठ गए हों, चुपचाप बैठ गए हों और एक व्यक्ति ने यह कहा होगा कि यही कमांड करे और यही बोलेगा कि नारा क्या होना, क्या कह रहा जी वहाँ तो सारे नारे अलग अलग लगा रहे थे। क्या ऐसा हुआ कि सारे लोग लाइन लगा के बैठे हों, एक साथ आराम से डिसिप्लिन दिखाया हो, शो किया हो कि हम पूरी तन्मयता से इतनी ठंड में आराम से बैठे हुए हैं और जब तक एक कमान और एक कमांड से हमें बात नहीं आएगी हम हिलेंगे भी नहीं? कह रहे जी ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। वहाँ तो बलकन माइक पर जो यूट्यूबर थे वहाँ बोलने की जिद हो रही थी, बोलने का झगड़ा हो रहा था, मैं बताऊँ मैं बताऊँ मैं बताऊँ। तो मैंने उनसे कहा भाई मेरे, आप मेरे को एक बात बताओ, क्या वहाँ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के आदमी नहीं थे, क्या यूनिवर्सिटी के आदमी नहीं थे जो ये बात सुने थे? कह रहे जी पुलिस वाले भी थे और भी होंगे, वीडियो रिकॉर्डिंग भी हो रही थी। तो वो जो लोग एनालिसिस करेंगे, जिन लोगों से आप डिमांड कर रहे हो, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, जो यूनिवर्सिटी है, क्या एनालिसिस करेंगे कि वहाँ पर ये संगठन संगठन आए, सारे संगठन अलग अलग थे, भीम आर्मी के भी दो टुकड़े थे, राजनीतिक पार्टियां भी अलग अलग थीं, धार्मिक लोग भी अलग अलग थे, लड़कों के दलबल भी अलग थे, बोलने के लिए झगड़ा हो रहा था, एक मंच नहीं थी, एक कमांड नहीं थी, डिसिप्लिन नहीं था, शांति से नहीं बैठे, कोई किसी की बात नहीं सुन रहा था। तो इससे वो लोग क्या सोचेंगे? बताओ मेरे को, क्या सोचेंगे? वो ये सोचेंगे कि ये संगठन है, या ये सोचेंगे कि ये यहाँ सब मौका परस्त लोग हैं? क्या क्या मैसेज लेके जाओगे? क्या सरकार को ये पता नहीं चलेगा कि ये कितने टुकड़ों में टूटे हुए आए और कितने टुकड़ों में टूट के चले गए? वो सीरियस हो गया, कह रहा जी ये हमने नहीं सोचा। भाई जितने भी भारत के अंदर जितने भी प्रदर्शन हो रहे हैं, हर बार बता के आते हो आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को कि हम टूटे फटे लोग हैं, हम अलग अलग हैं, हम इनडिसिप्लिन में हैं, हमको अनुशासन नहीं आता, हम शांत नहीं बैठ सकते। कह रहा जी ये बात मैंने समझी नहीं। तो मैंने कहा मैं एक उदाहरण बताता हूँ आपको। सरकारी कर्मचारियों का एक कार्यक्रम तालकटोरा स्टेडियम के हो रहा था और मैं उसमें सेकंड लीड में संचालन कर रहा था। मुझसे रिक्वेस्ट की गई कि आप संचालन करें, मैं अच्छा कर लेता हूं, इसलिए मुझे रखा गया। उन्होंने मुझसे कहा कि हमारा जो ये ऑफिस है, उस ऑफिस का एक अधिकारी आया हुआ है जो वमन है, ये हमारी सुनता नहीं है, आप कुछ ऐसा बोलो इसको कैड़ा करके कि ये यहाँ से डर के और घबरा के जाए। तो मैंने कहा आप चिंता ना करो, हम ऐसा बोलेंगे कि ये आज के बाद में पसीना पसीना हो जाएगा और आपके सारे काम करेगा। तो हमने उस अधिकारी का नाम लेके कहा कि ये हमारे अधिकारी हैं, बहुत बड़े अधिकारी हैं और ये बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, और सारे लोग खड़े होकर एक मिनट ताली बजाएं इनके लिए।
उनके लिए एक मिनट ताली बजी। हमने कहा कि अब तालियाँ जब तक बजेंगी जब तक मैं ना कहूँ, तालियाँ बजती रहें लगातार। और पूरे तालकटोरा स्टेडियम में लोगों ने इस बात को फॉलो किया और सबने तालियाँ बजानी शुरू करी और वो पानी पानी हो गया व्यक्ति। उसने हाथ जोड़ कहा जी बस बस ठीक है ठीक है ठीक, घबरा गया वो व्यक्ति। हम उसके स्वागत में ताली बजा रहे हैं और वो घबरा गया। अनुशासन वो चीज़ होती है। अगर उसमें से आधे लोग ताली बजाते, आधे नहीं बजाते, रुक जाते, तो क्या अनुशासन और क्या वो घबराता, उसको पता चल जाता कि स्ट्रेंथ में नहीं है। तो स्ट्रेंथ शो करने के लिए आपको जूते चप्पल लाइन में लगाने होंगे। स्ट्रेंथ शो करने के लिए आपको लाइन में बैठना होगा। स्ट्रेंथ शो करने के लिए जो एक कमांड मिलती है उसमें बैठना होगा। बोलने के लिए नहीं बोलना है, बोलने के लिए नहीं जाना है। चुप रहना ज़्यादा ताकतवर है, शांति से रहना ज़्यादा ताकतवर है। जहां पचास लोग खड़े होते हैं और वो गुमसुम हो जाते हैं तो ये तूफान के आने का संकेत होता है कि ये लोग जब एक कमांड पे और एक बात पे चुप हो सकते हैं और मुंह नहीं खोलते हैं, अगर इनको मुंह खोलने के लिए कह दिया जाएगा तो ये क्या कर सकते हैं। ये मुंह की ताकत होती है, ये साइलेंस की पावर होती है। Power of silence, power of voice चिल्लाने से ज़्यादा ताकतवर होती है। मंच, मंच पे, माइक पे आप दहाड़ोगे और अगर सबको शांत होने के लिए बोल दोगे, मौन करने के लिए, तो मौन वाला ज़्यादा असर करता है क्योंकि वो डिसिप्लिन में है। इसीलिए, इसीलिए हम नहीं गए वहाँ। तो उन्होंने कहा जी आप बिल्कुल ठीक करें, जब तक हम एक ना हो जाएं हमको जाना नहीं चाहिए। तो मैंने उनसे कहा कि भाई जब तुम एक हो जाओगे तो जाने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। रितु सिंह के, डॉक्टर रितु सिंह के जितने भी ग्रीवेंसेस हैं वो सॉल्व होकर उनके घर आ जाएंगे, घर आ जाएंगे और फिर दोबारा किसी के साथ होंगे भी नहीं। तुम इकट्ठे तो हो, तुम पढ़े लिखे लोग हो, यूनिवर्सिटी में जा रहे हो, भारत की टॉप यूनिवर्सिटी के गेट पर खड़े हुए धरना दे रहे हो, तुमको पता नहीं है कि क्या करना क्या नहीं है। तो भैया दुनिया से सीख लो, उन लोगों से सीख लो जो कामयाब हैं, कहाँ दहाड़ते हैं, शांत बैठे रहते हैं, चुपचाप इकट्ठे रहते हैं, डिसिप्लिन में रहते हैं। एक कॉल आती है और सारे इकट्ठे हो जाते हैं। हमारी तरह नहीं है पाँच सौ कॉल करनी पड़ती है, पचास लोग आते हैं। हम तो नवाब ज़्यादे हैं, नवाब ज़्यादे, हमको समझ में नहीं आता क्या डिसिप्लिन क्या नहीं है। इसलिए, इसलिए हम इन चीज़ों को देखते हैं और बताते हैं और समझाते हैं। पर खुशी की बात यह है कि बहुत लोग तेज़ी से समझ रहे हैं और जान रहे हैं। इसलिए हमें अपने संतों को साथ लेना है, क्योंकि संत हमारे हैं और संत बहुत प्यारे हैं और बहुत अच्छे हैं। अरे जो संत हो गया, जो शांत हो गया, वो तो आपसे क्या लेगा? दो रोटी खाएगा, आएगा, आपको आशीर्वाद देके चला जाएगा। कौन सा वो फिएट कार मांगता है, कौन सा मर्सिडीज कार मांगता है। हमारी भी औकात नहीं देने की, और वो भी जानते हैं कि इन-, इनके पास कुछ है नहीं। तो दो रोटी खिलाने में क्या जाता है? अगर प्यार से दो रोटी खिलाओगे, संत का आशीर्वाद लोगे। किसी ने लिया आज तक? किसी ने बुलाया आज तक? किसी ने सोचा आज तक? लोगों ने अपने अपने उपास्यों के, अपने अपने संतों के मेले लगाए हैं, सबने अपने अपने संतों में बनाए हैं और सबने आपस में लड़ाई की है। ये मेरा दुर्बलनाथ संत, ये मेरा गरीबनाथ संत, ये मेरा गुरु घासीदास संत, ये मेरा रविदास संत, ये मेरा वाल्मीकि संत, ये मेरा कबीर साहब संत। अपने अपने संतों को क्या संतों ने कहा कि तुम हमारे अलग अलग डेरे बना के और हमको अलग अलग कर दो लोग लोगों से?
संतों ने लोगों में भेद नहीं किया, तुमने संतों में भेद कर दिया, कितना कमाल कर दिया। और बड़े गर्व से कहते हैं मेरे कबीर साहब, मेरे रविदास साहब, मेरे वाल्मीकि जी, मेरे गुरु घासीदास जी, मेरे पेरियार साहब, मेरे गुरु हरचंद ठाकुर, मेरे फलाने मेरे फलाने। अरे सबके हैं भाई, सबके हैं। मोहर क्यों लगाते हो, काहे छोटा करते हो तुम अपने संत को, हैं? खुद ही अपने संत को छोटा करने में लगे पड़े हो, शर्म नहीं आती है तुमको? ये दुनिया के संत हैं, ये जो बुद्ध हैं पूरी दुनिया के हैं, जो कबीर साहब हैं पूरी दुनिया के हैं, तो पूरी दुनिया फैलाओ। अरे खुशी की बात है कि हमारे पास में 120 संत हैं, इसमें अफसोस क्या है? परिवार जितना बड़ा होता है उतना अच्छा होता है, पर इकट्ठा रखो ना उसको, अलग अलग करने। इसलिए संतों को इकट्ठा करना आवश्यक है, इसलिए संत समागम लगाना जरूरी है। और ये पठमा है, पहला है। अगर हाउस तय करेगा, अगर संघ तय करेगा, अगर संत तय करेंगे, हर साल भी लगा सकते हैं, दो साल में एक बार भी लगा सकते हैं, साल में तीन भी लगा सकते हैं, तीन साल में एक भी लगा सकते हैं, जैसा संघ की मर्जी और जैसा संत चाहेंगे वैसा। अच्छा काम है, बढ़िया काम है। थोड़ा थोड़ा बहुत पैसा खर्च होता है अच्छे काम के लिए तो अच्छा होता है। पैसा तो खर्च होगा ही, क्योंकि अगर आप इकट्ठे हो गए तो कुछ ना कुछ तो देना पड़ेगा, समय भी देना पड़ेगा, टैलेंट भी देना पड़ेगा, और वो देना भी चाहिए। ये सारी बातें बड़ी स्पष्ट स्पष्ट सी हैं जो हम बार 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 बताते हैं, बार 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 बताते हैं, और इस तब तक बताते रहेंगे जब तक जीवित रहेंगे। हमारा काम ही ये है, और कोई हमारे पास काम नहीं। और हमारे पास क्या काम है, अब तो सारे लोगों को ये समझ में आने लगा है कि जब तक इकट्ठे नहीं होंगे जब तक हम बचेंगे नहीं। अभी मुरादाबाद की संगति हुई, तीन बार से लोग वहाँ बहस कर रहे हैं, तीन बार से खूब सवाल जवाब करते हैं, खूब सवाल जवाब करते हैं। साफ कह दिया भाई इस बार आप बहस करते हो हमसे, स्वागत है आपका, क्योंकि आप जब बहस करते हो, आप जब सवाल पूछते हो तो उससे समर्थन बहुत मजबूत होता है। हमको जवाब देने के लिए अपना दिमाग चलाना पड़ता है, हमको जवाब देने के लिए डिस्कशन करना पड़ता है, हमको जवाब देने के लिए पढ़ना पड़ता है, सोचना पड़ता है, उससे हमारी तरक्की होती है। पर भाई थोड़ा रुको, मैं इसलिए आपको बोला हूँ थोड़ा रुकने के लिए कि आप हमसे ही सारे सवाल पूछ रहे हो, आप में टैलेंट है सवाल पूछने का, आप में पढ़े लिखे हो, आप बुद्धिजीवी हो, तो भाई औरों से करो ना, उनसे करो ना जो सारे अधिकार ले गए हैं, हम आपके साथ हैं। अरे ठोक के उनसे सवाल जवाब करो, संघ आपके पीछे खड़ा हुआ है, अपने बुद्धिजीवियों के पीछे खड़ा हुआ है। अरे हम ही को रगड़ोगे, हम ही को जकड़ोगे, हम ही से करोगे, वहां नहीं करोगे जहां जरूरत है। जिनसे लड़ना चाहिए उनसे नहीं लड़ते हो, जिनसे सवाल करना चाहिए उनसे नहीं करते हो, अपनों से ही करोगे। अरे बहुत कर लिया, जैसे शेर के बच्चे आपस में लड़ते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो क्या खुद का शिकार कर लेते हैं? अरे शेर के बच्चे आपस में लड़ते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, पर अपने बच अपने लोगों को पंजा नहीं चलाते, घायल नहीं करते। पर जब शेर के बच्चे सीख जाते हैं तो शिकार करते हैं, तो फिर वो अपने पंजों का इस्तेमाल करते हैं, अपने दांतों का, और फिर शिकार को खा जाते हैं। तो भाई प्रैक्टिस यहाँ करो और शिकार कहीं और को जहाँ आपने करना है। ये बात वहाँ समझ में आई। और हमने ये भी कह दिया साफ कि भाई देखो, अगर आपके पास में संघ से बेहतर कोई ऑप्शन है तो आप ले आओ, संघ पूरा पूरा आपके साथ। और अगर संघ से बेहतर ऑप्शन नहीं है तो सोच लो, और अगर संघ से बेहतर कोई ऑप्शन नहीं है तो आना सबको संघ में ही पड़ेगा, चाहे राजी राजी या गैर राजी, चाहे खुशी से आओ चाहे मजबूरी से आओ, रास्ता कोई और नहीं है, घर कोई और नहीं है। क्योंकि हम भी आपके जैसे ही थे, हम भी खूब दिमाग लगाए, पूरी दुनिया में काम किया, सारे संगठनों में काम किया, हमें भी समझ में आ गया कि संघ से बेहतर कोई नहीं है, इसलिए संघ में काम कर रहे हैं। तो हम भी उसी स्टेज से गुजरे हैं, हमें भी ये पता है कि संघ के अलावा कोई रास्ता नहीं, चारा नहीं। और आपसे भी ये निवेदन कर रहे हैं कि संघ के अलावा कोई रास्ता, कोई चारा हो तो हमको लाओ, हम तो तुरंत हैं। और कोई ऐसा व्यक्ति जो अकेला कोई काम कर देता हो तो हम तो उसके पैरों को धो के पी लें, कोई व्यक्ति दिखा दो हमें, पर असंभव ऐसा है नहीं। इसलिए समय खराब मत करो। जब संघ के अलावा कोई चारा ही नहीं है और कोई और चीज़ आपके पास है नहीं, तो जब तक कोई चीज़ नहीं बनती है तब तक संघ ही बन जाओ। और एक बार संघी बनोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि यही बेस्ट है और यही सबसे अच्छा है, इससे अच्छा कुछ और है नहीं। इसलिए समण संत समागम हमारे संघ का समागम है, हमारे पुराने लोगों का है। खाली संत नहीं आएँगे, संतों के साथ जो उनके लोग हैं, जो उनके अनुयायी हैं, वो भी आएँगे। और जब आएँगे तो परिवार आपका बड़ा बन होगा, और कितना बड़ा होगा आप सोच नहीं सकते। आज तक जो व्यक्ति रविदासी है और जो व्यक्ति वाल्मीकि मंदिर में कभी घुसा नहीं है, वो वी का बिल्ला लगा के, we the people of Saman Sangha, वहां का बिल्ला लगा के घुसेगा और कहेगा कि भाई हमारे तो सारे संत हैं। जो वाल्मीकि संत के यहाँ लोग रहते हैं, काम करते हैं, और जो कबीर साहब के दरबार में कभी हाजिर नहीं लगा के आए और आपस में वैमनस्य हैं, वो वी का बिल्ला लगा के कहेगा भाई संत हमारे सारे हैं, अब डिक्लेयर्ड है, अब ये बात तय हो गई है कि सारे संत हमारे हैं, इसलिए हम तो घुसेंगे उसमें, और तुम रोक सको तो रोको, और अगर तुम रोकोगे तो हम ये सिद्ध कर देंगे कि तुम संत साहब के आदमी नहीं हो भाई, तुम पॉलिटिकल आदमी हो जो लोगों में भेद करते हो। कौन चाहेगा कि उसमें पॉलिटिकल ठप्पा लग जाए, कौन चाहेगा कि भेद हो जाए, लोगों का तो स्वागत होता है। तो हमारे सारे डेरे और हमारे आश्रम सारे इकट्ठे हो जाएंगे एक साथ, उनके अनुयायी इकट्ठे हो जाएंगे। कितना बड़ा काम पहले से तैयार पड़ा हुआ है, आपने क्या करना है, एक समण संत समागम लगाना है। इसलिए सारे लोग आइए, कुर्सियां बुक हो चुकी हैं, नीचे की जगह रह गई है, पर खचाखच भरे तो संतों को भी अच्छा लगेगा, खचाखच भरे तो समण संघ को और अच्छा लगेगा, खचाखच भरेगा तो बहुत बड़े रहेगा। क्या होगा, थोड़ा बहुत खाना ज़्यादा बनेगा तो खाना बने तो कोई कोई दिक्कत नहीं है। आए सब लोग, किसी के पास अगर आने की क्षमता है, किसी के पास नहीं है तो भी आए। ये संघ है, ये सबका संघ है। संघ के अंदर कोई भेदभाव नहीं होता, कोई ऊंच नीच नहीं होता, कोई गरीब अमीर नहीं होता, कोई यहाँ किसी की प्रॉपर्टी नहीं है, किसी की जागीर नहीं है। संत जो संघ है वो सबका है, सबका खुला हुआ है। किसी को इन्विटेशन मिले तो, किसी को इन्विटेशन ना मिले। संघों में इन्विटेशन नहीं होते, फिर भी कुछ अहम वहम वाले लोग होते हैं, उनके लिए कोई ना कोई पर्चा बना देते हैं ताकि उन तक जा सके कि भाई आ रहा है। बाकी आम पब्लिक के लिए तो संघ हमेशा उनका है, उनका परिवार है, और ये संघ आपको बहुत बड़ी सुरक्षा देने वाला है।
इसलिए इसमें आइए, इसको आके देखिए और आके समझिए कि क्या है, सुनिए आके क्या है क्या नहीं है। संतों की वाणी सुने, संघ के बारे में सुने, संघ को जाने। ये सम, ये समण संघ हमारा बहुत पुराना संघ है जिसका परिवर्तन अब दोबारा से हुआ है और ये परिवर्तन बहुत तेज़ से चल रहा है। मेरी किसी बात से अगर किसी को कोई परेशानी हुई हो, कोई ख़राब लगी हो, तो मैं संघ से माफ़ी चाहता हूँ। संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे, संघ मुझे माफ़ करे। संघं नमामि, संघं नमामि, संघ।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.